दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में हॉटस्पॉट वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि सामने वाला बंदा अगर आपके हॉटस्पॉट से कनेक्ट होना चाह रहा है तो वो कनेक्ट नहीं कर पा रहा है, उसका वाईफाई बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है, या फिर आपका हॉटस्पॉट वहाँ पर शो ही नहीं कर रहा है उसको, अगर आपको ये वाली प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस वाले वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। बेसिकली मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा जिसकी हेल्प से आपकी ये हॉटस्पॉट वाली प्रॉब्लम जो है वो ईजिली फिक्स हो जाएगी। बट उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया होगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। तो बिना किसी देरी के सॉल्यूशंस की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस सिंपली सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली आप यहाँ पर सर्च कीजिए या फिर आप यहाँ पर सिंपली चले जाइए कनेक्शन एंड शेयरिंग पर। बेसिकली आपको हॉटस्पॉट की सेटिंग्स पर जाना है, ठीक है। हॉटस्पॉट की जैसी आप सेटिंग्स को ओपन कर लेंगे, यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, आपको पर्सनल हॉटस्पॉट सेटिंग पर जाना है और यहाँ पर देखिए आपको एक बैंड मिलेगा, एपी बैंड, ठीक है। तो आपको उस पर टैप करना है और अगर ये फाइव गीगा हर्ट्ज़ पे सिलेक्टेड होगा तो आपको इसे two point five four giga hertz पे सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। और आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए विजिबल टू अदर डिवाइसेस, ये इसे आपको ऑन ही रखना है। और यहाँ पर देखिए एक सिक्योरिटी करके भी एक है, तो आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पर इसे W P A two dash personal पर सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको बैक, आ, इसे सिलेक्ट कर देना है और बैक आ जाना है, ठीक है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए कनेक्शन मैनेजमेंट पर आपको जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, डेटा रेस्ट्रिक्शंस पर जाना है और इसे अनरेस्ट्रिक्टेड पे सिलेक्ट कर देना है, जैसे कि मेरा ऑलरेडी सिलेक्टेड है। अब दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, आपको मैक्सिमम अलाउड कनेक्शंस पर जाना है और इसे यहाँ पर आपको आ, एक कर देना है, या फिर आप चाहो तो इसे दो कर सकते हो, दो रहने दीजिए, दो ठीक है बिल्कुल भी, कि आपके हॉटस्पॉट से सिर्फ दो लोग कनेक्ट हो सकें, ठीक है। इसके बाद आपको एक तीसरी सेटिंग भी मिलेगी जो पहले नंबर पे बेसिकली ब्लैक लिस्ट करके, तो यहाँ आप इसे ओपन कीजिए और यहाँ पर आपको जो भी डिवाइस दिखे सबको आप यहाँ से रिमूव कर दीजिएगा। इसकी हेल्प से क्या हो, इसकी मदद से क्या होता है, इसकी वजह से बेसिकली जो सामने वाला बंदा है वो ब्लॉक लिस्ट पे चल जाता है और उसको आपका हॉटस्पॉट जो है वो शो नहीं करता है। तो इन सारी चीज़ों को आपको चेक कर लेना है। और आप क्या कर सकते हो, एक बार क्या करो, आप अपने जो ये नेम है हॉटस्पॉट का आपका नेम है और ये जो पासवर्ड है दोनों को चेंज कर कर सिलेक्ट कर दो, डन कर दो बेसिकली। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। जैसे आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लोगे, ये वाली जो प्रॉब्लम है गाइस वो 90% चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ये वाली जो है वो ईज़िली फिक्स हो जाएगी। अगर फिर भी फिक्स नहीं होती है तो 10% चांस है, और 10% चांस में भी ये चांस है कि सामने वाले बंदे का वाईफाई में ही कुछ इशू हो, तभी ये प्रॉब्लम आपको आ रही है। अगर गाइस आप वाईफाई की सेटिंग्स भी जानना चाहते हो कि अगर आपके सामने वाले के वाईफाई में कोई प्रॉब्लम है तो उसकी भी मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। बट आप चेक कैसे कर सकते हो, आप क्या करना, आपके पास अगर कोई और डिवाइस हो तो उसमें आपके अपने हॉटस्पॉट को कनेक्ट करने की कोशिश करो। अगर उसमें कनेक्ट हो जा रहा है और एक फ़ोन में नहीं हो रहा है, यानी सामने वाले फ़ोन की ही प्रॉब्लम है, आपके हॉटस्पॉट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो गाइस ये कुछ सेटिंग्स थी, अगर आप चेक कर लेना आप अपने फ़ोन में, अगर ये सब सही है तो प्रोबेबली आपका हॉटस्पॉट ईजिली वर्क करना चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आनी चाहिए। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो इस वाली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys for watching, bye bye.